Hello guys, welcome back to another videos. तो गाइस आज हम आ गए हैं दोबारा से आपके सामने एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जैसे कि आपको पता है कि ये Nexon मैंने परचेज़ किया है, तो ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस रहा है इस Nexon के साथ, जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। मैंने पहले भी अपनी वीडियो से बताया कि यार आ, हर गाड़ी परफेक्ट नहीं होती, कुछ गाड़ियों में कुछ कमियाँ ज़रूर रह जाती है। तो आज हम जो बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं Nexon की कमियों के बारे में, कौन कौन सी चीज़ें हैं जो इस कार में आपको डिसअपॉइंट कर सकती है। तो आज इस वीडियो में उन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। Because यार देखो, मेरा इस चैनल को मोटिव यही है खोलने के पीछे कि जो भी हो मैं आपके सामने रियल में ला सकूं, जो चीज़ें हैं वो जेन्युइन तरीके से आपको बता सकूं। तो गाइस आज की वीडियो में वही सारे पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे जो मुझे लगता है कि यार इस कार में होने चाहिए थे अच्छे, जो कि नहीं है। तो गाइस बात करते हैं सबसे पहले कुछ ऐसे पॉइंट्स की जो कि टाटा के साथ जुड़ ही गया है एंड टाटा की कई कार्स में इश्यूज़ रहता है। वो रहता है इस कार में पैनल गैपिंग का। बहुत जगह आपको दिखेगा इस कार में जो पैनल गैपिंग है वो आपको डिसअपॉइंट करेगी कई एंगल से, because कई कई जगह बहुत ज़्यादा आपको पैनल गैपिंग देखने को मिलेगी। जैसे फॉर एग्जांपल की बात करिए, मैं आपको यहीं दिखाता हूँ। अब इस पोर्शन में देखिए, साइड में अगर आप मैं आपको देखूँगा तो आप इस पोर्शन में देखिए, आपको दिख जाएगा इधर थोड़ा कम है पैनल गैप, इधर आपको ज़्यादा पैनल गैप देखने को मिलेंगे। उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं, पैनल गैपिंग आपको बहुत जगह देखने को मिलेगी। तो ये जो चीज़ है ये टाटा को साथ पहले भी इश्यूज़ रहे हैं इसके लेके, एंड अभी भी ये इश्यूज़ हैं इस कार में कि पैनल गैपिंग है इस कार में। तो ये इशू तो मैं यार पहले भी बहुत बार रेस कर चुका हूँ कि यार ये इश्यूज़ है और अभी तक पूरी तरीके से इशू रिजॉल्व नहीं हुए हैं। तो इस कार में भी आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी। उसके अलावा एक पॉइंट जो मैं रेस करना चाहता हूँ वो है इसकी पेंट क्वालिटी को लेके। पेंट क्वालिटी से मैं ज़्यादा ज़्यादा खुश नहीं हूँ इस कार की। पेंट क्वालिटी मुझे लगता है कि कई जगह बहुत बेटर नहीं है, एंड वो मैं इसलिए कह रहा हूँ, जैसे आपको यहाँ पे दिख जाएगा, I don't know camera कितना जस्टिफाई कर पा रहा है, आपको यहाँ पे ना पेंट में बहुत जगह मार्क्स दिख जाएंगे। अब ये डस्ट के मार्क्स हैं या किसके मार्क्स हैं वो मुझे नहीं पता, जबकि इसमें मैं एक बार टेफ्लॉन कोटिंग करा चुका हूँ, बट फिर भी आ, मेरे को लग नहीं रहा कि कैमरे में इतनी क्लियर आ पा रहा है, बट फिर भी आपको ये दिख जाएगा। टेफ्लॉन कोटिंग कराने के बाद भी मुझे यहाँ पे ये हल्के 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 सॉइल मार्क्स दिख रहे हैं, जो कि मेरे को लगता नहीं यार ये चीज़ें पेंट क्वालिटी को लेके इशू होना चाहिए। आप इतनी कार डिलीवर कर चुके हो, आप अराउंड फिफ्टी लैक्स कार आप बेच चुके हो, और उसके बाद भी ये पेंट क्वालिटी को लेके इश्यूज़ आ रहे हैं, तो ये नहीं होना चाहिए। ये एक इशू है जो मैंने पहले भी रेस किया था, आ, कई लोग मुझसे सहमत नहीं हुए थे उस वीडियो में, पर पेंट क्वालिटी को लेके गाइस इशू है। देखो मेरी अपनी कार है यार, मैं जानबूझ के उसकी बुराइयां नहीं करूंगा, जो चीज़ है वो मैं आपको बता रहा हूँ। पेंट क्वालिटी को लेके इश्यूज़ है, एंड वो फैक्ट है। तो गाइज़ ये एक पॉइंट है। उसके बाद आ, कई जगह ना थोड़ा फिनिशिंग का भी इश्यूज़ मुझे लगता है कि प्रॉपर फिनिशिंग है नहीं, तो वो एक पॉइंट है जो मैं बताऊंगा आपको। आपको भी फील होगा जब आप बैठोगे कार में, कई जगह ना प्रॉपर फिनिशिंग आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो एक ये पॉइंट है जो मुझे लगता है। एंड ये चीज़ ना हम बहुत बार बहुत वीडियोस में बता चुके हैं और हम कई बार बोल चुके हैं कि यार एक थोड़ा फिट एंड फिनिश का इश्यूज आ रहा है टाटा में। टाटा बहुत अच्छी कार बना रहा है। मेरे को अगर मेरे को देखो टाटा पसंद नहीं होती तो ये मेरी सेकंड कार है टाटा की, तो ये भी नहीं आती। तो अगर कोई ये सोच रहा हो कि यार जानबूझ के टाटा की बुराई कर रहा है तो ऐसा नहीं है। मेरे को टाटा पसंद है, बट जो पॉइंट है यार गलत वो है। तो ये एक पॉइंट है जो आपको मैं बताऊँगा कि आपको डिसअपॉइंट कर सकता है। उसके बाद आ, अगर हम बात करें आ, कार थ्री सिलेंडर के साथ आती है एंड बात करें कार में नॉइज़ एंड वाइब्रेशन की, एन वी एस लेवल की, तो guys yes N V S level है कार में, नॉइज़ एंड वाइब्रेशन आपको फील होगी because three cylinder है। तो आप ये कंपेयर नहीं कर सकते कि एक आपको फोर सिलेंडर जितना रिफाइन मिलेगा, तो ये चीज़ आपको ज़रूर फील होगी थ्री सिलेंडर इंजन के साथ, तो वो इसमें आपको मिलेगा। हाँ ऑब्वियसली पहले की अगर मैं कंपेयर करूँ जो इसका पहले वर्जन उससे कम है, बट स्टिल फिर भी है वो चीज़। तो अगर ये नहीं बोल सकता कोई कम्प्लीटली कि यार एन वी एस लेवल बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया है, तो ऐसा नहीं है, वो एन वी एस लेवल आपको इसमें थोड़ा बहुत मिलेगा। तो एक ये पॉइंट है जो आपको थोड़ा डिसअपॉइंट कर सकता है अगर आप टाटा की कार प्लान कर रहे हो। और टाटा की कार क्या यार, कोई भी थ्री सिलेंडर अगर आप कार जाओगे तो थोड़ा बहुत एन वी एस लेवल आपको उसमें मिलेगा ही मिलेगा। तो एक ये पॉइंट है। इसके अलावा बात करें तो ऐसा कोई मेजर पॉइंट मुझे अभी फील नहीं हुआ है इस कार में। अभी जितना मैंने इसको लिया है अराउंड तीन चार हफ्ते हो चुके हैं मैं इस कार को चला रहा हूँ। तो बाकी यही पॉइंट है जो मुझे लगे एंड वो मैं आपके सामने बताया मैंने। तो उसके अलावा और कोई मेजर पॉइंट मुझे नहीं लग रहा। मैंने आपको पहले भी, अगर आप चैनल में पहले से जुड़े हो तो मैं आपको पता होगा मेरे पास पहले टाटा पंच थी एंड उसके बाद ये Nexon आई है। तो इन दोनों के बीच में अगर मैं कंपैरिजन करूं तो ऑब्वियसली बनता नहीं, because वो इससे एक नीचे सेगमेंट की कार है, ये उससे एक अपर सेगमेंट की कार है। वो टाटा पंच की बात करूं तो वो अपने सेगमेंट में बेस्ट कार थी, मैं मानता हूं उसको। Nexon भी काफ़ी बढ़िया कार है एंड जितना मेरा एक्सपीरियंस रहा है इसको चला के, मुझे पर्सनली पसंद आई है। फाइव गियर ट्रांसमिशन वाली कार है, पहले मैं आपको बता दूं तो इसमें सिक्स गियर ट्रांसमिशन भी नहीं है। तो अगर अगर कोई जानना चाहता है कि फाइव गियर ट्रांसमिशन में कोई इश्यूज़ तो नहीं आ रहे या फाइव गियर ट्रांसमिशन हम ले सकते हैं, तो मैं उसके बारे में एक सेपरेट वीडियो बताऊंगा कि क्या मेजर डिफरेंसेस आपको फील होंगे जब आप एक five gear transmission car use करोगे, तो वो मैं आपको बताऊंगा सेपरेट वीडियो में। गाइस इस वीडियो में तो मैं सिर्फ आपको इसके नेगेटिव पॉइंट जो थे वो मैंने आपको कवर किए। इसके अलावा कार में मुझे अभी पर्सनली और कोई नेगेटिव पॉइंट फील नहीं हुए हैं। कार अभी मेरे लिए जो पॉइंट्स थे मैंने आपको बता दिए।
एंड आई होप uh, अगर मेरे पास कोई uh, आगे पॉइंट्स आते हैं या कुछ होता है मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। गाइज इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो please like to this video, और अगर इस मेरे नए हो तो please subscribe to our channel, because ऐसा इन्फॉर्मेटिव कंटेंट हम आपके लिए बनाते रहते हैं। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि हमें और किस कार को आप चाहते हो कि हम अपने चैनल में कवर करें, हम ज़रूर आपके लिए वीडियो बनाएंगे। और अगर आप में से कोई अपना ओनरशिप एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना चाहता है तो वो भी हमारे नीचे दिए हुए ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कर सकता है हमसे, एंड ज़रूर हम आपका एक्सपीरियंस भी अपने चैनल में शेयर करेंगे। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।